जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चंद्र ग्रहण के बारे में। 16 जुलाई को गुरु पूर्णिमा है और गुरु पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण हो रहा है, जो कि पूरे भारतवर्ष में दिखाई देगा। इस दिन आषाढ़ शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा है, जिसे गुरु पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। तो क्या है इस चंद्र ग्रहण का सही समय और क्या होगा सभी बारह राशियों पर इस ग्रहण का असर, इस वीडियो में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही बने बेल का आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें सबसे पहले। दोस्तों, ग्रहण मध्य रात्रि में एक बजकर इकतीस मिनट पर शुरू होगा, जो अगले दिन यानी 17 जुलाई की सुबह चार बजकर तीस मिनट पर समाप्त होगा। यानी इस ग्रहण काल का जो कुल समय होगा वो दो घंटा उनसठ मिनट, लगभग तीन घंटे का होगा। इससे पहले 16 जुलाई की शाम चार बजकर इकतीस मिनट पर ग्रहण का सूतक शुरू हो जाएगा। तो ये सभी इस ग्रहण के दौरान सभी बारह राशियों पर क्या असर होगा, चलिए जानते हैं। बात करते हैं मेष राशि की। इस राशि वाले जातकों को शारीरिक और आर्थिक हानि हो सकती है, तो जोखिम भरे कार्य लेने से बचना है आपको। वाहन की गति को नियंत्रण बनाए रखना है और सोच समझकर किसी प्रकार का निर्णय लेना है। वृषभ राशि, इस राशि वाले मानसिक रूप से चिंतित रह सकते हैं, जिसके फलस्वरूप इनका जो मन है वो किसी कार्य में नहीं लग पाएगा। जीवन साथी को स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा और अपने ऊपर नियंत्रण बनाकर रखना होगा। मिथुन राशि, व्यय की अधिकता इस समय बनी रहेगी, खर्चे अधिक होंगे, संबंधों के प्रति भी मन में उदासीनता आ सकती है। रुके हुए धन की प्राप्ति आपको लेकिन हो सकती है, यानी आपको आर्थिक तौर पर लाभ मिलेगा। कर्क राशि, आपके प्रतीक्षित कार्य के पूर्ण होने से मन बड़ा प्रसन्नचित रहेगा। किसी कारणवश धन की प्राप्ति होने का योग भी बन रहा है। समय का सही उपयोग करें, जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध बनेंगे। सिंह राशि, परिवार में हर्ष का माहौल रहेगा, कोई शुभ समाचार मिलने की संभावना है। धन की स्थिति भी सुदृढ़ रहेगी। बेकार के वार्तालाप में अपनी ऊर्जा नष्ट ना करें, वाद विवाद में भी ना फंसें। कन्या राशि, अपने सभी कार्यों के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। अकारण ही कोई ऐसा बात हो सकती है जिससे मन दुखी हो, इसलिए सावधानी बरतें और व्यर्थ की बातों को सोचकर अपने मन को दुखी ना करें। तुला राशि, पारिवारिक माहौल सुखद रहेगा, आय की अपेक्षा व्यय की अधिकता रहेगी। करियर के क्षेत्र में कुछ लोगों की प्रगति होगी, बिगड़े हुए संबंध अच्छे हो सकते हैं। वृश्चिक राशि, परिवार में किसी के साथ नोकझोंक हो सकती है तो सावधानी रखें और वाणी पर नियंत्रण बनाकर रखें। ससुराल पक्ष का कुछ सहयोग आपको मिल सकता है, जिससे आपको रिलीफ मिलता हुआ दिखेगा। धनु राशि, जीवन साथी के साथ तनाव होता है और आय की अपेक्षा खर्चा अधिक होगा, जिससे मन काफी दुखी हो सकता है। परिवार का सुख और सहयोग आपके साथ बना रहेगा। किसी कार्य को करें तो किसी की सलाह मशवरा लेकर ही करें, वरना नुकसान हो सकता है। मकर राशि, संतान की ओर से मन चिंतित रह सकता है। कोई वस्तु चोरी होने की भी आशंका है। संबंधों में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। कुछ लोगों को धन की हानि भी इस समय हो सकती है। कुंभ राशि, रोजी और रोजगार में अत्यधिक निवेश ना करने से लाभ आपको मिलेगा, यानी ज़्यादा निवेश आप ना करें तो अच्छा रहेगा। पिता की सेहत का ध्यान रखें। ऑफिस में आपका दबदबा कायम रहेगा, यानी अच्छा रहेगा। मित्रों का साथ मिलेगा, सुख मिलेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, यानी आपके लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ शुभ रहने वाला है। मीन राशि, आर्थिक कार्य फलीभूत होंगे, जिसके कारण मन में सकारात्मक विचार उत्पन्न होंगे। मित्रों का सुख और सहयोग मिलेगा। संतान की ओर से चिंता दूर होगी और छात्रों को अपनी परीक्षा में सफलता भी मिलेगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।